तो यहां पर रिसेट दिख रहा है मैं इसको ब्रेक करूंगा मतलब रटाओंगा और इन सभी कोड को इस तरह से क्लिक करके फोल्ड कर देता हूं यहीं पर हमें सारा कोड करना है और मुझे करना क्या है आज मैं आप लोग को रुण करके दिखाऊंगा तो यह देखो रिसेट बटन पर जैसे क्लिक करते हैं हम तो कुछ होता नहीं है क्लिक किया इस पर कुछ हो नहीं रहा है तो मैं चाहता हूं कि जैसे इस पर क्लिक करूं तो इसी तरह से blank form हो जाए, reset हो जाए, पुरा form, तो कैसे करेंगे, तो देखिए, आज हम देखने वाले हैं, reset के लिए मैं क्या करूँगा, open हो जाए, यह देखो, यह सारे text box है, तो इन सभी text box में empty string set करना है, तो कैसे करूँगा, देखो आप लो, add student.name.setText, और यहाँ पर कर दिया मैं empty string, इसी और कोपी करके नीचे आउँगा, यहाँ कर देंगे if name, इसी करके नीचे कोपी करके आउँगा, और यहाँ पर कर दूँगा if name, बतलब इसी तरह से हम करेंगे, आप देखो, run हो जाँ, यह देखो, जैसे यहाँ पर कुछ लिखा, फिर कुछ लिखा, फिर कुछ लिखा, तो अब आप देखना, जैसे reset button पर क्लिक किया, तो यह दोनों empty हो गया, तो मैं ऐसी कावी paste कर दूँगा, पर मजा नहीं आ रहा है, इस तरह से हम कतना कावी paste करें, मजा नहीं मैं थोड़े देर में इन सभी का name लिखके यहाँ पर आता हूँ, देखिए, इस तरह से मैंने क्या क्या सभी का array बना लिया, अभी एक line में जो है, फिट नहीं हो रहा है, यहाँ तक आ गया, तो मैं क्या करूँगा, कि यहाँ पर आऊंगा, इन सब line break कर दूँगा नीचे, इस तरह से, इस तरह हम से मैं सभी का क्या करूँगा, एंटर, एंटर मार के नीचे, line break कर दूँगा, देखो कैसे हो रहा है, तो यह थोड़ा सा दीखेगा systematic type से आपको, यह की screen के दिखाई देगा, इस तरह से पूरा, जेड, एलो आप, तो हमने क्या क्या array बना लिया, अब यहाँ पर array बनके ready हो गया, अब मैं क्या करूँगा, simple loop चला के इनका सभी का variable बन चुका, अब इसको मैं loop चलाँगा, loop मैं क्या कौन सा loop चलाँगा, यहाँ पर चाहो तो for loop चला लो, तो भी दिक्कत तो नहीं है, ले फोर लोग भी यहाँ पर चला सकते हो, जैसे i nti i equal to zero कर देंगे, और फिर i less than, इसके length तक चला देंगे, और क्या, i less than, इतना dot, length, text box, length हमने इनकाल सरते क्या यहाँ पर, dot, c-o-u-n-t, length हे लो, length आ गया, और फिर कॉमा, i plus plus, और enter हमने मारा यहाँ पर, क्यों mirror आ रहा है, मिर भाई, इस तरह से यह लो, और फिर हम क्या करेंगे, कि, यह यह text box है, dot, set text, नहीं, नहीं, set text नहीं, ऐसे यहाँ पर आई, और फिर dot, ऐसे क्यों लिखना पड़ा हो, समय दो पहले हैं, यह text box जो है, इसमें बहुत सारा text box है, तो हमको 0, 1, 2, 3, सभी indexing का करना पड़ेगा, जिरो indexing का, फिर 1 indexing का, तो इस तरह से हम आई पास करेंगे, यहाँ पर, dot, array के साथ कैसे काम करना है, इसकी आपको समझ हो, इसलिए मैं for loop का इस्तेमाल कर रहा हूं, नहीं, तो for each loop का इस्तेमाल करके, बहुत अच्छे से काम किया जा सकता है, यहाँ पर, अब ले लो, जिरो से चलेगा, length तक, less than मैंने इसलिए लिखा है, क्योंकि length से एक कम हो, चलिए मैं परोग्राम को run करता हूं, और देखते हैं काम करता है, या नहीं, मैंने सिर्फ text box में लिख रखा है, सारे text box फिल हो गया, और मैं यहाँ पर करता हूं, reset button पर लिख, ते दोको सारा जो है, clear हो गया, और, exceptions अगर नहीं आये हैं कहीं, तो यह सारे text box को इस तरह से हम reset कर दिये, for loop, इसको for each loop के मदश से कैसे हम करेंगे, बहुत आसाल है, for, ऐसे, जे, text field, t, ऐसे, और फिर यहाँ पर text box, यह हो गया, array, यहाँ पर आवा आप, और फिर, t.set text, यहाँ कर दो, यहाँ कर दो, यहाँ कर दो, इस लाइन को मैं comment करता हूं, तो इस तरह से आप for each loop का इस्तेमाल करके, और फिर इन सब को reset कर सकते हो, आप कैसे यह देख लो, यहाँ पर, इस तरह से, इस तरह से आप इस्तेमाल करके, यह देखो, reset button पर क्लिक्टिया, पूरा blank हो गया, तो यह for loop का इस तरह से, यहाँ simple एक line है, इसलिए यहाँ पर जरूरी नहीं है, कि आप इस तरह से भी आप लेख सकते होगे, लेकिन मैं, यहाँ पर भी जरूरत नहीं है, single line statement पर जरूरत नहीं होता, तो आप for loop का इस्तेमाल करो, या for each loop का इस्तेमाल करो, कुई फर्क नहीं पड़ता, आपको for loop से array का understanding होना चाहिए, इसलिए मैंने इसको इस्तेमाल किया, यहाँ बागी कुई region नहीं है, मैं for each loop ही इस्तेमाल करता, यहाँ delete कर दिया मैं, hello, तो इस तरह से यहाँ हो गया, का मैं छोड़ दे रहा हूँ, इसको delete नहीं कर रहा हूँ, आप कभी याद करना देख के भूल जाओगे तो, अब हमें क्या करना है, date of birth, तो date of birth, date of, सबकों मैं reset करूँगा, यहाँ पर, dot doa, dot set date, set date क्या करता है, null return करता है, जब हमारी date selected नहीं हो, तो, मैं यहाँ पर null कर दूँगा, हो जागा काम हमारा, मैं program run करके आपको दिखा देता हूँ, यह देखो, मैंने कोई date यहाँ select किया, यहाँ से भी कोई date select किया, reset button पर click किया, तो यह null कर दिया गया, फूरा, खतम कहाने, तो यह date के लिए हो गया, male, female का जो है, उसको भी करना पड़े गहाँ है, जहाँ पर मैं, dot, but, button group है, इस button group के अंदर ही male और female का radio button है, तो इसी पर हम एक method चलाएंगे, clear selection, यह clear हो जाएगा, आप देखो कैसे clear होता है, अब आता है यह, इनको कैसे manage किया जाए, तो इनको manage करना भी बहुत आसान है, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, आप देखो इदर, dot, set, selection index, नहीं या ऐसे नहीं, यहाँ पर लिखने बड़ेगा, course, course, dot, set, selection, index, यहाँ पर मैं pass कर दूँगा, zero, इसी तरह से नीचे भी paste कर दूँगा, यहाँ यहाँ पर category दे दूँगा, category combo box, होगया, फिर से मैं run करता हूँ, और आप देखना कि यह हो जागा, देखो, category में मैंने क्या select किया, select कर लिया, यह, नीचे आगे, जैसे clear किया, select आगे, यहाँ पर भी आप दोनों से try कर लो, अब दो इक combo box है, तो इसे लिए मैं इस तरह कोई array वेरे नहीं बना रहा हूँ, और दो इठो date of worth के लिए है, तो मैं कोई array वगरे नहीं बना हूँ, आप बना सकते हो, इसी तरह से array बना करके, लूप चला करके, इसको भी reset कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, इसके बाद, नीचे ले आता हूँ, इसके बाद हमें क्या उनसा reset करना है, इस photo को भी grab कर देना चाहिए, तो देखिए photo grab करने के लिए हमें क्या करनी चाहिए, .phphoto, photo label में है, तो इस photo.wait, wait, हमें सबसे पहले तो photo को खाली करना है, तो मैं जाऊंगा icon class के अंदे, .icon, icon interface, इसको comment out करते हैं, यह icon नहीं चाहिए, मुझे अपना वाला icon चाहिए, utility वाला icon.setimage, तो पहला है जो button में set करता है, इमें दूसरा function में ने बनाया है, sorry method बनाया है, जो की label पर set करता है, यह ले लेंगे, यहाँ पर हमको क्या चाहिए जी, icon.noimage, यहाँ पर डाल देंगे हम फोटो, और हमको कौन सा label में no image लगाना है, तो इस वाले में, इतने से काम होगा नहीं है, इतने से तो खाली photo set हुए है, नो image लगाना है, अब नीचे फिर से हम आएंगे, और यह photo, यह photo input stream type का है, अब इसमें पास कर देंगे, null, यह लो, इस तरह से, यह कौन सा photo है, तो यहाँ पर यह वाला photo में null पास करें, प्रेस होना चाहिए, न, reset में, पूराना, हो सकता है कि पूराना image selected हो, और वो ही selected रह जाए, तो हम इसको भी null कर देंगे, मैं दिखाता हूँ, select करके, यह देखो, यहाँ पर मैं आऊंगा, और यहाँ पर select किया आ गया, जैसे यह reset पर click किया, तो इन ओई में जब लेबल आईए, और photo में null पास करेंगे, मतलब कोई photo selected नहीं है, photo select होता है, तो इसमें भी photo जाता है, लेकिन हमने इसको null कर दिया, मतलब कोई photo selected नहीं है, अब आता है certificate वाला लेबल, तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है, ऐसे कर दो, delete, इसको भी आप चाहो तो array में बना सकते हो, बना देंगे array में ही, इस तरह से, हम इसी text को copy कर रहा हूं, देखो, space फिर column देकर की space है, यहाँ पर मैं इसी को copy कर लूँगा, cut कर लेता हूं, copy जाकर है, ऐसे, और यहाँ पर मैं भी चलाऊंगा, for each, इसको पहले paste कर लेता हूं, यहाँ पर, और यहाँ पर मैं करूंगा, j, label, ऐसे, फिर l, equal to, ऐसे, यहाँ पर ऐसे, और फिर form के अंदर सारे label है, तो यह form. ऐसे करूंगा, मैं, इस तरह से मैं कर दूँगा, इस तरह से मैं कर दूँगा, एक मिनिट, इसी तरह से मैं इसको इस पेस दे दे था हूं खाली, ताकि आपको read करने में असान हो, और मैं कुछ नहीं करूंगा, यहाँ पर, बस, for each, फिर, j, label, equal to, j, label, label, colon, गलत इस पहली होगा, तो मुझे इस बास से problem नहीं है भी, और यहाँ आएंगे, और सीधा कर देंगे, label, label.set, text कर दूँगा, जी, simple सी बात है यहाँ पर, और इसके जिए, वाला मैं, text, cut करूंगा, यहाँ से, और कर दूँगा, आकि उपर, paste, इस तरह से, हमने validation में भी यही लगाया होगा, एक space दिया है, यहाँ पर space है, फिर यहाँ पर colon, फिर file में, तो हमने validation में भी यही लिख रखा है, तो इसलिए मैं यहाँ पर space दे रहा हूँ, काम होगे हमारे, लेकिन बस, program को, एक बार मैं पूरा code दिखा देता हूँ, आप लोको reset का, यह देख लो, मैं वाइट इस ख़सम कर देता हूँ, यह ले लोड़ आप, यही पूरा reset का code है, यहाँ से curly braces open, यहाँ curly braces open, यही पूरा reset का code है, मैं रखता हूँ, आप देखना, पूरा reset होगा, यहाँ भी आता हूँ मैं, इस पर क्लिक किया, फोटो सेलेक्ट हो गया, सेलेक्ट हो गया, इसको भी मैं सेलेक्ट करूंगा, सेलेक्ट हो गया, यही है, बागे इसमें कुछ और नहीं रखा, चलिए, मिलते हैं कभी और, झाल नहीं और, जिए, मिलते हुआ झाल, जिए, इसमें प्रहिर सहुआँ मैं सेलेक्ट, इस भी मैं सेलेक्ट हो, आप नहीं यहाँ मैं, इसको किया, इसमें सेलेक्ट, बागे हो गया गया,